नमस्कार किसान साथियों। किसान साथियों, हमारा आज का विषय है नरमे के सभी टिंडों को कैसे खिलाएँ, क्योंकि नरमा है जो 60 परसेंट ही खिल पाता है, बाकी टिंडे तोड़ने पड़ते हैं। तो हमें जो बाकी टिंडे हैं तोड़ने ना पड़े, इसलिए नरमे को, बाकी नरमे को कैसे खिलाएँ, इस विषय पर आज चर्चा करेंगे। और जो साथी अभी नए चैनल पर आए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली जो सभी जानकारियां हैं उनको मिल सके। किसान साथियों, आज हम कुछ टेक्निकल बताएंगे जो 100% आपकी नरमे की जो फसल है, कपास की फसल है, उसमें 100% काम करेगी। और किस समय इस टेक्निकल का हमें छिड़काव करना है यह भी हमें पता होना चाहिए। किसान साथियों, जो मैं टेक्निकल बता रहा हूँ उस टेक्निकल को हमने प्रयोग में जब लेना है जब हमने 60% नरमे की चुगाई कर ली है, उससे पहले हमें इस टेक्निकल का प्रयोग नहीं करना है। कुछ हमारे किसान साथी है वो राउंड अप वगैरह का इस्तेमाल करना है। दोस्तों, राउंड अप से हमारी फसल में नुकसान होता है, वह फसल पत्ते गिरा देती है और जो कच्चे टिंडे हैं वह भी खिलने लगते हैं। तो इससे हमें राउंड अप का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। मैं आपको जो टेक्निकल बता रहा हूँ दोस्तों, पहला टेक्निकल है M M O P, muriate of potash. दोस्तों, एम ओ पी हम ले सकते हैं पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से 100 से 120 लीटर पानी में मिलाकर हम इसका छिड़काव करेंगे तो 10 से 15 दिन या 10 दिन के अंदर अंदर हमें इसका रिजल्ट मिलेगा और जो हमारे टिंडे हैं वह खिलने लगेंगे। इसके साथ में दोस्तों हमने लेना है साइपरमेथ्रिन 25% फॉर्म में आता है, वह लेना है हमें 300 एम एल लेना है और 100 से 120 लीटर पानी में इसको भी मिलाकर हम छिड़काव कर सकते हैं। किसान साथियों, तीसरा टेक्निकल मैं बता रहा हूं आपको, तीसरा टेक्निकल हमें लेना है ड्रॉप अल्ट्रा। ड्रॉप अल्ट्रा की मात्रा की बात करें तो 100 ग्राम दवा आप प्रति एकड़ में छिड़काव कर सकते हैं और इस दवा को हमने 60% नरमा हमने चुगाई कर ली है, उसके बाद में ही ड्रॉप अल्ट्रा का छिड़काव करना है। बाकी जो दो टेक्निकल और बताए हैं वह भी हमें सीधा पहले इस्तेमाल नहीं करना है। 60% नरमा चुगाई है, उसके जो बाकी 40% बच गया उसके बाद में इसका छिड़काव करना है। इससे हमारे फसल में 10 दिन में हमें रिजल्ट मिल जाएगा और जो बाकी बचे हुए टिंडे हैं 40% वह सारे सारे खिल जाएंगे। हमें टिंडों को तोड़ने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। किसान साथियों, जो हम नरमे या कपास की जो चुगाई स्टार्ट करेंगे तो हमें चुगाई स्टार्ट करने से पहले उसमें एक बार पानी ज़रूर लगाना है। पानी लगाने से क्या होगा दोस्तों, जो नरमे के टिंडे हैं वह अच्छे से खिलेंगे और जो हमारे कपास का वज़न है उसमें भी प्रभाव पड़ेगा और हमारे उत्पादन में भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा। इसलिए हमें पहला पानी लगाकर, पहले पानी लगाकर उसके बाद में ही चुगाई को स्टार्ट करना है। किसान साथियों, अगर कोई आपके सवाल है या आपके सुझाव या आपके कोई राय है तो आप हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताएं। किसान साथियों, अगर आपने किसी और टेक्निकल का इस्तेमाल किया है या इनके इसके अलावा कोई और नया टेक्निकल है तो इस वीडियो में आप कमेंट के ज़रिए उस टेक्निकल का नाम ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सभी किसानों तक पहुंचाएं। जय हिंद, जय भारत।